एक समय की बात है, चीन के एक खूबसूरत जंगल में मितु नाम का एक प्यारा सा पांडा रहता था। मितु बेहद प्यारा और शांत स्वभाव का था। उसका शरीर गोलमटोल था और उसकी आंखें बड़ी बड़ी और काली थीं, जो उसे और भी प्यारा बनाती थी। मितु को बांस खाना बेहद पसंद था और वह अपने दिन का ज्यादातर समय बांस के पेड़ों के बीच खेलते और खाने में बिताता था। मितु के कई दोस्त थे, जैसे खरगोश चिंटू, बंदर गुड्डू और हाथी मोत। वे सभी मिलकर जंगल में खेलते और हंसी मजाक करते थे। मितु की एक खासियत थी कि वह बहुत शांत और समझदार था। वह हमेशा अपने दोस्तों की मदद करता और उनके साथ अपने बांस के पेड़ भी बांटता था। एक दिन जंगल में एक बड़ी समस्या आ गई। एक खतरनाक सूखा पड़ा और जंगल के सारे बांस के पेड़ सूखने लगे। मितु और उसके दोस्त इस बात से परेशान हो गए कि अब वे कैसे अपना खाना ढूंढेंगे। सभी जानवर चिंतित थे, खासकर मितु, क्योंकि उसे बांस खाना सबसे ज्यादा पसंद था। मितु ने सोचा कि उसे कुछ करना होगा ताकि उसके दोस्तों को भी खाने के लिए कुछ मिल सके। वह अपने दोस्तों के साथ जंगल के सबसे बुजुर्ग और समझदार जानवर बुद्धिमान कछुआ काका के पास गया और मदद मांग। कछुआ काका ने कहा, जंगल के एक हिस्से में एक छिपा हुआ बांस का जंगल है, लेकिन वह रास्ता बहुत कठिन और खतरनाक है। अगर तुम सब मिलकर जाओगे और एक दूसरे की मदद करोगे तो तुम उस जगह तक पहुंच सकते हो। मितू और उसके दोस्त तय कर चुके थे कि वे इस कठिन यात्रा पर जाएंगे। रास्ते में कई मुश्किलें आईं, गहरे गड्ढे, खतरनाक चट्टानें और तेज धारा। लेकिन मितू की समझदारी और दोस्तों के साथ मिलकर काम करने से वे सभी इन मुश्किलों को पार करते गए। रास्ते में एक जगह गुड्डू बंदर एक गहरे गड्ढे में गिर गए। सभी घबरा गए, लेकिन मितू ने शांत रहते हुए अपनी लंबी बांस की छड़ी से गुड्डू को बाहर निकालने की कोशिश की। सभी दोस्तों ने मिलकर मितू की मदद की और अंत में वे गुड्डू को बचाने में सफल रहे। फिर वे आगे बढ़े और कई कठिनाइयों के बाद अंततः उस छिपे हुए बांस के जंगल तक पहुंच गए। वहां हरे भरे बांस के पेड़ लहरा रहे थे और सभी जानवरों को बहुत खुशी हुई। मितू और उसके दोस्तों ने मिलकर बांस के पेड़ तोड़े और सभी के लिए खाना जमा किए। इस तरह मितू की समझदारी, साहस और टीम वर्क की भावना से सबकी भूख मिट गई। वे सभी जंगल वापस लौट आए और अब उनके पास बहुत सारे बांस थे, जिनसे वे कई दिनों तक खा सकते थे। इस कहानी से यह सीखने को मिलता है कि जब हम मिलकर काम करते हैं, समझदारी और धैर्य से काम लेते हैं, तो बड़ी से बड़ी मुश्किलों को भी पार कर सकते हैं। मितू ने दिखाया कि सच्ची दोस्ती और सहयोग से हर समस्या का हल निकाला जा सकता है।
एक समय की बात है, चीन के एक खूबसूरत जंगल में मितु नाम का एक प्यारा सा पांडा रहता था। मितु बेहद प्यारा और शांत स्वभाव का था। उसका शरीर गोलमटोल था और उसकी आंखें बड़ी बड़ी और काली थीं, जो उसे और भी प्यारा बनाती थी। मितु को बांस खाना बेहद पसंद था और वह अपने दिन का ज्यादातर समय बांस के पेड़ों के बीच खेलते और खाने में बिताता था। मितु के कई दोस्त थे, जैसे खरगोश चिंटू, बंदर गुड्डू और हाथी मोत। वे सभी मिलकर जंगल में खेलते और हंसी मजाक करते थे। मितु की एक खासियत थी कि वह बहुत शांत और समझदार था। वह हमेशा अपने दोस्तों की मदद करता और उनके साथ अपने बांस के पेड़ भी बांटता था। एक दिन जंगल में एक बड़ी समस्या आ गई। एक खतरनाक सूखा पड़ा और जंगल के सारे बांस के पेड़ सूखने लगे। मितु और उसके दोस्त इस बात से परेशान हो गए कि अब वे कैसे अपना खाना ढूंढेंगे। सभी जानवर चिंतित थे, खासकर मितु, क्योंकि उसे बांस खाना सबसे ज्यादा पसंद था। मितु ने सोचा कि उसे कुछ करना होगा ताकि उसके दोस्तों को भी खाने के लिए कुछ मिल सके। वह अपने दोस्तों के साथ जंगल के सबसे बुजुर्ग और समझदार जानवर बुद्धिमान कछुआ काका के पास गया और मदद मांग। कछुआ काका ने कहा, जंगल के एक हिस्से में एक छिपा हुआ बांस का जंगल है, लेकिन वह रास्ता बहुत कठिन और खतरनाक है। अगर तुम सब मिलकर जाओगे और एक दूसरे की मदद करोगे तो तुम उस जगह तक पहुंच सकते हो। मितु और उसके दोस्त तय कर चुके थे कि वे इस कठिन यात्रा पर जाएंगे। रास्ते में कई मुश्किलें आईं, गहरे गड्ढे, खतरनाक चट्टानें और तेज धारा। लेकिन मितु की समझदारी और दोस्तों के साथ मिलकर काम करने से वे सभी इन मुश्किलों को पार करते गए। रास्ते में एक जगह गुड्डू बंदर एक गहरे गड्ढे में गिर गए। सभी घबरा गए, लेकिन मितु ने शांत रहते हुए अपनी लंबी बांस की छड़ी से गुड्डू को बाहर निकालने की कोशिश की। सभी दोस्तों ने मिलकर मितु की मदद की और अंत में वे गुड्डू को बचाने में सफल रहे। फिर वे आगे बढ़े और कई कठिनाइयों के बाद